सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। कारक प्रकरण चल रहा है और कारक प्रकरण में आज हम उपपद विभक्तियों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चतुर्थी विभक्ति चल रही है, ठीक है, दोनों में लिखे दे रहा हूं यहाँ। अब उपपद जो हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको हमारी पिछली जो video है उसको देखना पड़ेगा। मैं उसको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब हमने द्वितीय विभक्ति की उपपद उपपद विभक्तियों को समझाया था तो उसमें बहुत अच्छे से इसका विस्तृत वर्णन किया है। आज हम इनके शुरू करते हैं, वार्तिक से शुरू करेंगे। वार्तिक है तादर्थे चतुर्थी वाच्या, ठीक है, तादर्थे चतुर्थी वाच्या। इसमें केवल एक ही शब्द जान जाएंगे तो बाद बाकी तो ये चतुर्थी का प्रयोग किया गया है इसमें। तादर्थे का मतलब होता है यह उसके लिए है, बस इतनी सी बात है इसमें। जब हम कोई वस्तु लाते हैं तो उस वस्तु से यदि कोई अन्य वस्तुओं का निर्माण किया जाता है तो जो अन्य वस्तु का निर्माण किया जा रहा है उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। ये ऐसे समझ में नहीं आता, थोड़ा सा जब इसके उदाहरण समझेंगे तो बातें एकदम साफ होती चली जाएंगी। हे पुत्र, यज्ञ स्तंभ के लिए के लिए लकड़ी ला, ठीक है। अब बातें यहां पे बताने का प्रयास करता हूं। यहां जो लकड़ी है वो किसके लिए है? यज्ञ स्तंभ के लिए, है ना। जब यज्ञ स्तंभ के लिए है, जिसके लिए हो यह उसके लिए है, यानी कि यज्ञ स्तंभ के लिए है, इसलिए यहां पर इस सूत्र से यहां इसकी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। लकड़ी आ रही है यज्ञ स्तंभ के लिए, अर्थात ये वस्तु है और इससे यज्ञ यज्ञ स्तंभ बनाया जाएगा। मैंने बताया था जो वस्तु किसी दूसरी के निर्माण में सहायक होती है, अर्थात उससे कोई चीज बनाई जाती है, उसमें चतुर्थी विभक्ति इस सूत्र से आती है, तादर्थे से। ठीक है, तो देख लेते हैं। हे पुत्र, अब इस यज्ञ स्तंभ के लिए है तो यज्ञ के स्तंभ के लिए बोलते हैं यूपाय, लकड़ी के लिए दारू का प्रयोग किया जाता है, और आनय। ठीक है, तो चतुर्थी विभक्ति यज्ञ स्तंभ के लिए इसमें प्रयोग की गई है। याद रखना, कोई भी वस्तु हो जिससे दूसरी चीज का निर्माण होता हो, जो निर्मित होती है वस्तु, उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसको मैं दो चार उदाहरणों के जरिए समझाता रहूंगा तो आपको बातें साफ होती चली जाएंगी। मैं आज कुंडल के लिए सोना लाऊंगा। ठीक है, अब सोना किसके लिए आ रहा है? कुंडल के लिए आ रहा है। तो सोने से जो निर्माण होगा वो कुंडल का निर्माण होगा, इसलिए इस कुंडल में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा, तादर्थे चतुर्थी वाच्या इस वार्तिक से। तो बनाते हैं इसको। अहम अद्य, चलिए मैं इसको पूरा बना देता हूं क्योंकि इसमें अद्य कुंडल कहते हैं, कुंडली बोलते हैं इसको, कुंडलाय। सोने को हिरण्य बोलते हैं तो हिरण्यम आनेष्यामि। ठीक है, अहम अद्य कुंडलाय हिरण्यम आनेष्यामि। यहां जो कुंडल बना सोने से, जो चीज निर्मित हुई है उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया गया है। अब उम्मीद कर रहा हूं आपको ये बातें साफ होती चली आ रही हैं। इसमें थोड़ा सा जो होता है ना उलझाव है, यह उसके लिए है, ये इसका अर्थ सटीक नहीं बैठ रहा, तो यहां पर इसको इसके द्वारा इसको सही से समझा जा सकता है। चलिए मैं दो तीन इसके उदाहरण देता हूं आपको, तो बातें साफ होती चली जाएंगी। जिस वस्तु से अन्य कोई वस्तु जो निर्मित होती है, निर्मित वस्तु से इस सूत्र के द्वारा चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। बस छोटी सी बात है, निर्मित वस्तु में याद रखना है बस। मुक्ति के लिए हरि का भजन करता है। मुक्ति के लिए हरि का भजन, हरि का भजन किसके लिए? उसके लिए, यानी मुक्ति के लिए। अब यहां थोड़ा सा अर्थ समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैंने बताया था इसको उदाहरणों के जरिए ही इसको समझा जा सकता है सही से। मुक्ति के लिए, उसके लिए, यानी कि है ना मुक्ति के लिए, किसका? मुक्ति के लिए हरि का भजन करता है। हरि भजन किस लिए करता है? मुक्ति के लिए, है ना। तो यहां मुक्तये, इसमें चतुर्थी का प्रयोग किया जाएगा, हरिम भजति। एक बार समझ में आ जाए ना चीजें तो फिर बहुत सरल हो जाती हैं, फिर इसमें फिर भी कोई समस्या नहीं आती। तो ये उपपद विभक्ति हैं, या इनके शब्दों के होने से ही सीधे इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है। अगला वार्तिक है क्लृपि संपद्यमाने चा। ठीक है, अब देखिए यहां पर ये क्लृप धातु है, इसके समानार्थी भी, समानार्थी धातु जैसे संपद है, है ना, और जन है, इनको भी इसमें सम्मिलित कर लिया जाता है। अब संपद्यमाने को देख लीजिए एक बार आप, ये मुख्य है संपद्यमाने, इसका मतलब है उत्पन्न होने वाला, उत्पद्यमान, इसको हम उत्पद्यमान भी कह सकते हैं। अब उत्पन्न जो होने वाला है, जिससे वहां किसी चीज से कोई निर्माण हो रहा था, निर्माण हो, निर्माण मतलब निर्मित हो रही थी, यहां इससे उत्पन्न हो रहा है, निर्माण को ही उत्पन्न मान सकते हैं एक तरह से, ठीक है। तो उत्पन्न होने वाले से चतुर्थी का प्रयोग किया जाता है, जो उत्पन्न होता है। उदाहरण दूंगा तो सब बातें साफ होती चली जाएंगी। दलिया बहुत मूत्र लाता है, ये इसका जो उदाहरण है बड़े ही वैज्ञानिक उदाहरण लगते हैं मुझे आयुर्वेद की दृष्टि से। दलिया बहुत मूत्र लाता है, तो यहां जो उत्पन्न हो रहा है वो मूत्र है, ठीक है ना, याद रखना। संपद्य माने यानी कि उत्पन्न होने वाला कौन है? मूत्र है। दलिया तो उसका कारण है, उसके कारण उसको मूत्र अधिक आता है, ठीक है। तो यहां इससे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। अब देखिए यहां पर दलिया यवागूह मूत्राय कल्पते। अब जब समझिए, ये समझ में आ गया कि ये मूत्र है वो उत्पन्न हो रहा है, वो दलिया उसका कारण है, तो उसमें सीधे चतुर्थी विभक्ति लगा देंगे और बस प्रयोग कर लिया जाएगा। ठीक है, लेकिन इन धातुओं का योग होना चाहिए। किलरप धातु है, संपद धातु है, जन धातु है, उनके साथ में इनको प्रयोग किया जाता है। मैं एक दो उदाहरण देता चल जाऊंगा इनके क्रम से। कद्दू बहुत मल उत्पन्न करता है। कद्दू बहुत मल उत्पन्न करता है, तो ये मल क्या है, बहुत ज्यादा उत्पन्न हो रहा है, उत्पन्न होने वाला क्या है, मल है। तो यहां मल से सीधे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो कद्दू को कूष्मांड बोलते हैं, तो कूष मांडः मलाय संपद्यते इसमें प्रयोग करेंगे, है ना, संपद्यते। इस तरह से इसको प्रयोग कर लिया जाएगा। जब हमें पता चल गया कि उत्पन्न कौन हो रहा है, तो मल हो रहा है, मल से चतुर्थी लगा तो बाकी सीधा ज्यों की त्यों प्रयोग कर लिया जाएगा। भक्ति से ज्ञान उत्पन्न होता है। ठीक है, भक्ति से ज्ञान उत्पन्न होता है, तो ज्ञान किससे उत्पन्न हो रहा है, वो कारण है भक्ति। तो भक्ति ज्ञान में सीधे चतुर्थी का प्रयोग करा है, भक्ति ही ज्ञानाय जायते कर लो, इसमें कल्पते कर लो, कोई समस्या नहीं, कुछ भी करो। ठीक, इस तरह से ये ये दो सूत्र थे, दो मैंने उनको समझाने का भरसक प्रयास किया और मैं उम्मीद कर रहा हूं इतने सरल थे कि इसमें कुछ मुझे खास बताने की जरूरत नहीं पड़ी। बस एक व्याख्या सीख लें हम और उससे सारी चीजें समाप्त हो जाती हैं। जब तक हमारी व्याख्या समझ नहीं आती, उलझाव बना रहता है, कुछ व्याख्याएं भी समझ नहीं आती तो हमें उसके उदाहरणों पर जाना पड़ता है। हम उदाहरणों पर जब जाते हैं तो वो जो व्याख्याएं दे रखी हैं वो साफ होती चली जाती हैं, इसलिए मैं कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हो पाती, सोचता हूँ कि कैसे इनको साफ तरीके से आपको समझाऊं, तो फिर मैं उनको उदाहरण देने का प्रयास करता हूं। हमारे चैनल यदि आपको अच्छा लगता है और आपके यदि मित्र कोई टीजीटी पीजीटी तैयारी कर रहे हैं या किसी भी परीक्षा में संस्कृत लिए हुए हैं तो उनको भी अवश्य बताएं और हमारे इस चैनल को लाइक करें, अधिक से अधिक कमेंट करें, जिससे हमें पता चले कि हम कमी कहाँ कर रहे हैं। अगर अच्छा कर रहे हैं तो अच्छा कमेंट करें, अगर गलत बताने का बता रहे हैं, हमारा विधि अच्छी नहीं है, तो हमें उस प्रकार की भी कमेंट अवश्य करें, जिससे कि हम और अच्छे से सुधार कर पाएँ। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।